नमस्ते दोस्तों, स्वागत है reviews and recipes by Rameshwari. मेरे यूट्यूब वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे Amazon influencer shop पर विज़िट करें, मैंने रिकमेंड किए हुए Amazon products को ऑर्डर करें। To read product reviews in English follow my blog www.productreviews.rameshwari.com।
इस वीडियो में आप देखने वाले हैं Amazon से ऑर्डर किए हुए लाइव प्लांट का अनबॉक्सिंग और रिव्यू। Amazon से मैंने चौथी बार लाइव इंडोर प्लांट ऑर्डर किया है। ये है Ugaoo areca palm live indoor plant और इसका रिव्यू जो कि मैंने लगभग दो महीने के बाद किया है, जो आगे आप इस वीडियो में देखने वाले हैं। ugaoo ने इस अरेका पाम प्लांट को बहुत ही अच्छी तरीके से सेफ़ पैकेजिंग में भेजा है और इस प्लांट में किसी भी तरह का कोई डैमेज नहीं है। ये ugaoo Areca Palm मैंने Amazon से ऑर्डर किया था 26 अप्रैल 2021 को और Amazon ने ये मुझे डिलीवर किया है सेफ़ पैकेजिंग में 2 मई 2021 को, लगभग सात दिनों के अंदर। ये पार्सल जो है वो बहुत वज़नदार था। इसे अनबॉक्सिंग करने के बाद मैंने देखा कि ये जो ugaoo self watering pot है वो थोड़ा बड़ा है। पिछली बार जो प्लांट्स आए थे उनमें चार इंच का पॉट था। ये पॉट जो है वो लगभग आठ से नौ इंच का है और अरेका पाम प्लांट जो है वो भी थोड़ा बड़ा है साइज़ में। थोड़ी सी मिट्टी जो है वो इसमें से बाहर निकल गई थी, उसे मैंने वापस इस पॉट में डाल दिया। ऊपर जो प्लास्टिक कवर था वो हटाया और सबसे पहले जब मैंने ये प्लांट रिसीव किया उसके बाद मैंने इस तरह से मिट्टी को ठीक किया, पॉट को साफ़ किया और फिर इस प्लांट में पानी दिया। इस प्लांट को पानी देने के बाद मैंने पहली बार ये जो प्लांट है ये इनडायरेक्ट सनलाइट में रखा लगभग चार से पाँच घंटों के लिए। इस ugaoo Areca Palm प्लांट के लिए मैंने Amazon को पे किए हैं चार सौ नौ रुपये, जो एक डील प्राइस था और इसमें टैक्सेस मिलाकर मैंने चार सौ नौ रुपये पे किए हैं। शिपिंग चार्जेस जो है वो फ्री था इस ऑर्डर के लिए। सिर्फ चार सौ नौ रुपये में मुझे एक बहुत ही हेल्दी और बहुत बड़े साइज़ का अरेका पाम प्लांट ugaoo ने भेजा है। एक बात मैंने नोटिस की, ये जो पत्ते हैं, ज़्यादातर जो पत्ते हैं उनकी टिप्स जो है वो सूख गए हैं। देखते हैं ये जो प्लांट है ये सरवाइव करता है या नहीं।
Ugaoo areca palm ये एक एयर प्यूरीफायर प्लांट है। ये आप प्लांट जहाँ पर भी रखेंगे वहाँ की हवा को ये जो पौधा है ये शुद्ध रखेगा। इस प्लांट को इनडायरेक्ट सनलाइट में रखना है और ये एक लो मेंटेनेंस प्लांट है। हफ्ते में सिर्फ दो बार इसे अच्छी तरह से पानी देना है और जो भी ज़्यादा पानी है वो नीचे जो एक्स्ट्रा प्लेट दी गई है उसमें ठहर जाता है और प्लांट जो है अपनी ज़रूरत के हिसाब से पानी लेता है, इसलिए बार-बार पानी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये सेल्फ वाटरिंग पॉट का आइडिया मुझे बहुत ही पसंद आया है। इसकी वजह से उगाव के प्लांट्स को ज़्यादा देखरेख की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आ, पानी हफ्ते में दो बार दिया तो बस है। और इसकी जो मिट्टी है उसमें सेल्फ रिलीजिंग फर्टिलाइज़र होते हैं जो अगले छः महीने तक इन पौधों को अच्छी तरह से बढ़ने में मदद करते हैं। उगाव के जो इंडोर प्लांट्स होते हैं उन्हें पहले आठ दिन मैं गैलरी में रखती हूँ जहाँ पर इनडायरेक्ट सनलाइट उनको मिलती है और नए वातावरण और नई जगह के साथ वो आसानी से एडजस्ट हो जाते हैं। इस तरह से आठ दिन पहले देखती हूँ कि ये प्लांट सर्वाइव हो रहा है या नहीं, उसमें नई ग्रोथ आ रही है या नहीं। उसके बाद ही हेल्दी प्लांट होने के बाद मैं इंडोर प्लांट को रूम के अंदर रखना शुरू कर देती हूँ। रूम में रखने के बाद हर दिन एक से दो घंटा मैं इन प्लांट्स को इनडायरेक्ट सनलाइट में ज़रूर रखती हूँ ताकि इनकी बढ़त अच्छे से हो और ये प्लांट हेल्दी बने रहें। इस ugaoo Areca Palm प्लांट को मैंने हफ्ते में दो बार पानी दिया है रेगुलरली और आप देख सकते हैं पानी देने के बाद भी इसके काफ़ी पत्ते जो है वो सूख गए हैं। इन पत्तों को जो सूखे हैं उनको मैं सीज़र से काट के अलग कर रही हूँ और इस तरह से जो सूखे पत्ते हैं, टहनियाँ हैं, उन्हें अलग करने के बाद ये जो प्लांट है ये बिल्कुल हरा भरा लग रहा है और बहुत ही ब्यूटीफुल दिख रहा है। इस अरेका पाम प्लांट के पत्ते जो है वो लंबे लंबे हरे हरे बहुत ही अच्छे दिखते हैं। अगर आप इसे लिविंग रूम में किसी भी कॉर्नर में रखेंगे तो ये उस जगह की खूबसूरती को ज़रूर बढ़ाएगा। ये प्लांट जो है दिखने में बहुत ही ब्यूटीफुल है, उसके साथ साथ ये हवा को भी शुद्ध करता है। लगभग एक से डेढ़ महीने के बाद ये अभी आप प्लांट देख रहे हैं। इसमें जितनी पत्तियाँ सूख रही हैं उतनी ही इसमें नई ग्रोथ भी दिख रही है। छोटे-छोटे हरे-हरे पत्ते जो है वो इसमें नए उग रहे हैं, जिससे मुझे आशा है कि ये जो प्लांट है ये सरवाइव करेगा। इनकी सूखी हुई पत्तियों को पत्तियों की जो सूखी टिप्स है उनको देख के मुझे लग रहा था कि शायद ये प्लांट है, ये सर्वाइव नहीं करेगा। लेकिन ये आप देख रहे हैं दो महीने के बाद ये मेरा प्लांट बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। सब सूखी पत्तियाँ हटाने के बाद ये हरा हरा पाम प्लांट बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है और मुझे खुशी है कि ये ugaoo Areca Palm अभी सर्वाइव कर रहा है। आप देख सकते हैं इसमें लाइट ग्रीन कलर की नई पत्तियाँ भी आ रही है। हर सूखे हुए टिप को मैं काट देती हूँ ताकि प्लांट जो है वो हर वक्त हरा भरा दिखे। इसका रिव्यू देते हुए मैं ये कहूँगी ये एक ब्यूटीफुल प्लांट है, लो मेंटेनेंस प्लांट है, वैल्यू फॉर मनी प्लांट है। मैंने ugaoo से इससे पहले मनी प्लांट ऑर्डर किया था जिसका मैंने प्रोपगेशन किया था मिट्टी में और पानी में। मैं उसका अपडेट आपको दिखा रही हूँ। दोनों पौधे जो है मिट्टी में और पानी में अच्छे से बढ़ रहे हैं। अब मेरे पास ugaoo के तीन मनी प्लांट हो गए हैं। आ, मेरा ये ऑब्जर्वेशन है, आ, पानी में मनी प्लांट बहुत जल्दी उग जाता है और मिट्टी में थोड़ा समय लगता है। ugaoo जेड प्लांट भी ऑर्डर किया था मैंने, वो भी अब अभी तक सर्वाइव कर रहा है और धीरे धीरे बढ़ रहा है। ugaoo जेड प्लांट की ग्रोथ जो है वो बहुत ही धीमी है। ugaoo का जो मनी प्लांट मैंने ऑर्डर किया था वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से सर्वाइव कर रहा है और बढ़ रहा है। ugaoo से मैंने एक सिंगोनियम पिंक प्लांट ऑर्डर किया था जो सर्वाइव नहीं कर पाया। बाकी ugaoo का मनी प्लांट, ugaoo जेड और ugaoo Areca Palm बहुत ही अच्छे से सर्वाइव कर रहे हैं और बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहे हैं। और मेरे घर में मैं इन्हें जहाँ पर भी रखती हूँ वहाँ का हवा भी वो शुद्ध कर रहे हैं। मुझे गार्डनिंग की ज़ीरो नॉलेज होने के बावजूद भी ugaoo की वजह से मेरे घर में मैं लाइव इंडोर प्लांट्स आसानी से रख पा रही हूँ और इन पौधों को आसपास देखना बहुत ही बेहतरीन अनुभव है।
मेरे यूट्यूब वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे Amazon influencer shop पर विज़िट करें, मैंने रिकमेंड किए हुए Amazon products को ऑर्डर करें। To read product reviews in English, follow my blog www.productreviewsrameshwari.com.